मैं जा रही थी इटावा से सीधा ग्वालियर जा रहे थे, मेरे फ़ोन पे महालनपुर पहुंच पाई, एक फ़ोन आया।
हाँ।
तो उसमें बोला कि मैं आनंद चौहान बोल रहे, तो बोले कि आपको एक शो के लिए ले रहे, ना किसी अपने दोस्त को बताओगे, ना घर में बताओगे, ना मीडिया को बताओगे।
अच्छा।
तो मेरा वहाँ पे माथा टेक चुका, हमने कि पता नहीं मेरा दोस्त है कि दुश्मन है, ये कहता घर में ना बताना।
<laughs>
उसका फ़ोन ढाई महीना बराबर आया, कभी सुबह कभी दोपहर कभी शाम के।
हाँ।
एक दिन मैं बच्चा पे थोड़े गुस्सा थे, तीन बच्चे जो हमारे भाई के बच्चे, तब तक उसकी घंटी बज गई, तो उसको गाली दे के बात कर गए।
हाँ। अच्छा।
हमने कि तू साला पहले चले जा, तू संध्या सवेरे दोपहरी हड़ाता है, तेरी हम पहले सॉल्व करते हैं, आजा।
<laughs> सलमान खान से आपकी बातचीत अभी होती है कि नहीं होती है?
दो ढाई सालें हो गई तब से बिल्कुल कांटेक्ट टूट चुका है। जो नंबर सलमान भाई के पहले हाथ में रहता था, नंबर की घंटी आज भी जाती है, लेकिन फ़ोन कोई रिसीव नहीं करता है।
हम्म, हम्म। तो बुंदेलखंड का सफ़र जारी है और बीहड़ों से होते हुए हम बीहड़ों की रानी के पास पहुंच गए हैं। परिचय का मोहताज नहीं है और आपने बिग बॉस 4 में भी इनको देखा होगा। तो तमाम सारे सवाल है, जवाब है। सीमा परिहार जी हमारे साथ है, हम उनसे बातचीत का सिलसिला चालू करें। लेकिन
फिर भगवान की ऐसी मेहर हुई, सीजन 4 में बिग बॉस से ऑफर आ गया।
जी, बिग बॉस में गई थी आप?
हाँ जी, तो मैं पहले यही नहीं जानते थे कि बिग बॉस होता क्या है। और किस
अच्छा, जब आप, जब आप गई थी तब आपको ये नहीं पता था कि क्या बिग बॉस होता है?
नहीं नहीं, एक्चुअली ऐसा था कि मैं जा रही थी इटावा से सीधा ग्वालियर जा रहे थे, मेरे फ़ोन पे महालनपुर पहुंच पाई, एक फ़ोन आया।
हम्म। हाँ।
तो उसमें बोला कि मैं आनंद चौहान बोल रहे और आपसे मैं बात करने पड़ते करना चाहते। तो मैंने ये कहा कि 2 घंटे बात करना क्योंकि मैं सफ़र कर रहे, और इतनी कह के मैंने फ़ोन काट दिया।
हम्म। हम्म।
और बैठे बैठे तो मेरे पास छोटा मोबाइल था, जब पहले नोकिया का चलता था, तो वही मोबाइल में मैंने आनंद चौहान के नाम से नंबर सेव कर दिया और करने के बाद में बस छोड़ दिया।
अच्छा। हम्म।
2 घंटे बाद फ़ोन उनका आया तो मैंने बात करी, तो बोले कि आपको एक शो के लिए ले रहे, ना किसी अपने दोस्त को बताओगे, ना घर में बताओगे, ना मीडिया को बताओगे।
हम्म। अच्छा।
तो मेरा वहाँ पे माथा टेक चुका, हमने कि पता नहीं मेरा दोस्त है कि दुश्मन है, ये कहता घर में ना बताना।
<laughs>
और उस टाइम पे मैं एक दो जने से डायरेक्टर से मैं खिलाफ भी थे, तो मेरे को यही पता नहीं।
हाँ।
और हमारे साथ में एक घटना भी घट गई थी 2006 में, हमारे भाई को पुलिस ने एनकाउंटर में मार दिया था धोखे में, कुछ दुश्मनन से मिलके।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो भाई साहब पूरे हमारे घर में मैन गार्जियन मैं ही हैं।
हम्म।
तो हमारे घर वाले ने को हमने जब बताया, हमने साला ना दोस्त है कि दुश्मन है, ऐसी ऐसी हमसे बात कहता है।
हाँ।
लेकिन हमने, लेकिन वो एक अच्छा रहा कि वो एक ही नंबर से फ़ोन करते रहे आनंद जी।
हाँ। अच्छा।
अगर वे 2-4 नंबर से करते तो मैं कभी नहीं कहते कि हमें जाएंगे जी।
अच्छा, आपको भरोसा नहीं होता उन पे फिर?
तो वो एक ने, लेकिन उसका फ़ोन ढाई महीना बराबर आया, कभी सुबह कभी दोपहर कभी शाम के।
हाँ।
एक दिन मैं बच्चा पे थोड़े गुस्सा थे, 3 बच्चे जो हमारे भाई के बच्चे हैं और मेरा बच्चा था, जो ऊधम कर रहे थे, इनकी हमने पिटाई कर दी पढ़ने के ऊपर।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ।
तब तक उसकी घंटी बज गई, तो उसको गाली दे के बात कर गए।
अच्छा।
हमने कि तू साला पहले चले जा, तू संध्या सवेरे दोपहरी हड़ाता है, तेरी हम पहले सॉल्व करते हैं, आजा।
<laughs>
तो वो कहने लगा कि मैडम मैं नहीं आ पाएंगे, मेरे लिए बहुत काम रहता है, आप अपना एड्रेस भेज दीजिए तो हम आपको कनो यहीं आना पड़ेगा।
अच्छा। अच्छा।
अब हमारे घर वाले फिर खिलाफ हो गए।
फिर मैंने बड़े खने घर वालों को समझाया, हमने कि ऐसा है कि वो चुम्बक तो नहीं लिए होगा जो हमें चिपका लेगा, अगर वो सामने आएगा तो एक दो को हम जप लिए हैं ताकि बाद में हम मरे तो मर जाएंगे।
हम्म।
फिर घर वालों ने तय करी कि बम्बई जाओगी तुरंत ही लौटोगी, रुकोगी नहीं।
हम्म।
हमने ठीक चलो मैं चलते हैं।
हाँ।
मैं जाके उनको मैंने एड्रेस भेजा, तो मैं तीन आदमी गए यहाँ से।
हम्म।
पहले बोला एक ही हमने भाड़ में चला जाए तुम्हारा शो, मैं नहीं आ रहे।
हम्म। हम्म। अच्छा।
उसने तीनों आदमी की फ़्लाइट से टिकट भेजे, मैंने लखनऊ से फ़्लाइट पकड़ा।
हम्म।
हमने भाई साहब रिटर्न मेरे को तुरंत चाहिए।
हम्म।
तो जैसी मैं जाके वहाँ बम्बई एयरपोर्ट उतरे, उतर के जब सामने उतरिए तो एक फाइव स्टार होटल सहारा बना है, आप कभी अगर बॉम्बे वाले गए हो, बहुत वीआईपी बना।
अच्छा। हम्म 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 हम्म।
तो वहाँ मैं बैठे तो ऐसी चेयर पे बैठे थे, कुर्सी डरी थी, वहीं पे मैंने साइन किया।
हम्म।
तब पता लगा कि मैं बिग बॉस के लिए चुने जा रहे।
हाँ।
तो मैं साइन करते गए और ती, तीन लोग हम थे, चौथा वो था साइन कराने वाला।
हम्म हम्म।
तो वहीं पे उसने सिर्फ चार कॉफ़ी मंगाई और कॉफ़ी के संग में ये तुम्हारे जो आलू वाला क्या बोलते हैं इसको, आ, नहीं नहीं यार, फिंगर, फिंगर इतने प्लेट में आए मात्र।
आलू टिकिया है। फिंगर, अच्छा फिंगर मंगाई। हम्म। हम्म।
तो हमारे संग वाले ने एक एक दो दो खाए और हमने बस साइन किए, एक कॉफ़ी पी, साढ़े पाँच हज़ार का बिल हुआ।
हम्म।
उसने हमारे सामने बिल दिया साढ़े पाँच हज़ार का।
अच्छा।
हमारे संग में एक लड़का था, गुर्जरन का था, तो वो ये भी कहने लगे कि बताइए ये साले एक कॉफ़ी में और इतने फिंगर में क्या होता है, और ये बम्बई वाले चूतिया होता आदमी आधे, बताओ साले साढ़े पाँच हज़ार का इनने कॉफ़ी वाली में को दे दिया।
हम्म। हम्म। <laughs> हाँ।
बस इतना कह के मैं साइन किए, साइन करके मैं तुरंत एयरपोर्ट पर आए, दिल्ली के लिए उड़ान भरा। दिल्ली आए, दिल्ली से रीवा गाड़ी का टिकट था तो सीधा रीवा गाड़ी बैठे।
हम्म। अच्छा।
उसको टाइम दे आए थे कि क्या क्या तारीख में आना है, तो वो अट्ठाईस तारीख को हमें फिर रिटर्न होने था, अट्ठाईस तारीख को फिर टिकट आ गया।
हम्म। हम्म।
फिर मैं बॉम्बे पहुँचे तो मेरे पास एक हाई कोर्ट का आर्डर है कि मैं कहीं ऑल इंडिया में रहें तो हमें सीजीएम के यहाँ फर्स्ट वीक में पेश होने पड़ता था, क्योंकि अभी हमारे ऊपर मुकदमा चल रहा है।
हम्म। हाँ। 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 हम्म।
तो उससे मैंने कहा, बोले कि हमें हाई कोर्ट से करा लिया, एक राजीव चड्डा थे, बोले हमें करा लिया।
हम्म हम्म। अच्छा।
हमने इनसे यह कहा कि चड्डा जी हर कोर्ट हमें आदेश नहीं दे सकता है, जिस कोर्ट ने हमें आदेश दिया वो ही कर सकता, लेकिन नहीं माने।
हम्म। हाँ।
बम्बई वाले ने ये कह दिया कितना पैसा लगे मैं देंगे, आप करा के लाइए।
हम्म।
लेकिन मैं तो जानती थी केस लड़ते लड़ते आज हमें भी इतने साल हो गई।
हाँ। जी।
आदमी जब केस लड़ता है तो आधा वकील खुद हो जाता है।
<laughs>
फिर भी राजीव चड्डा बोले कि वो कहीं आदेश हो गया मेरे हाथ में है।
हम्म।
मैं खड़े झकरकटी कानपुर में और मैंने पेपर पढ़ लिया, वहाँ से हाई कोर्ट से सीधा मैंने लिख के जज ने दे दिया कि सीमा परिहार निचली अदालत में अपना प्रार्थना पत्र दे के जा सकती हैं।
हम्म हम्म। हम्म। हाँ। अच्छा।
और राजीव चड्डा फिर भी नहीं माने, लेकिन मैंने जब पेपर पढ़ लिया तो हमें कोई दिक्कत नहीं थी।
हम्म।
मैं जाके एयरपोर्ट पहुँचे, मैं बॉम्बे पहुँच गए।
हम्म।
एक बम्बई में एक वकील आया मेरे पास, वो हमसे टेढ़े बेड़े कर, माने पूरा दिन मेरी खोपड़ी खा के फेंक दी।
अच्छा।
<laughs> लास्ट में यही बोले आनंद चौहान से हमने ये बताई तेरा हमने कि कलर चैनल का मालिक कौन है, हमने कि तुम्हारे अलावा कोई और है?
हाँ।
बोले हाँ।
हाँ।
तो हमने उससे हमें दो मिनट बात कराओगे?
हम्म।
कि बिल्कुल। हमने उससे बात करी, हमने कि ये बताइए मेरा वकील स्टाम्प पेपर पे लिख के दे रहा कि आपके कलर चैनल पे या बिग बॉस के घर में कोई दिक्कत आती उसके जिम्मेदार हम हैं।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
और हमने कि ये तुम्हारा वकील इतने बहस लगाए, हमने कि इसको मेरे ढंगा से अलग कर दो, नहीं हम पिटाई कर देंगे, क्योंकि मेरी खोपड़ी बिल्कुल पंचर हो चुकी है।
<laughs> अच्छा।
तो कुणाल जी वहाँ पर थे उस टाइम पे, तो कुणाल जी ने कही कि सीमा जी तुरंत मंगाइए।
हम्म। हम्म।
मैंने वकील साहब को, हमारे यहाँ तोमर साहब थे, तो उनको मैंने फ़ोन किया, पाँच मिनट में उनने स्टाम्प पेपर पे अपना लिख के तुरंत फैक्स कर दिया और दो तारीख को मैं अंदर हो गए जाके।
अच्छा, ये बिग बॉस, बिग बॉस के अंदर का सफ़र आपका कैसा था, कितना मज़ा आया? कैम बिहाइंड द सीन होते हैं कि नहीं कैमरा वगैरह में, और सलमान खान से आपकी बातचीत अभी होती है कि नहीं होती है?
देखिए अभी इस टाइम पे डेढ़ साल से ज़्यादा होगी, दो मान लीजिए हो चुकी, दो ढाई सालें हो गई, तब से बिल्कुल कांटेक्ट टूट चुका है।
हम्म।
जो नंबर सलमान भाई के पहले हाथ में रहता था, नंबर की घंटी आज भी जाती है, लेकिन फ़ोन कोई रिसीव नहीं करता है।
हम्म, हम्म। अच्छा।
ठीक है, फिर हमने दूसरे का भी नंबर लिया, एक इनका जो बिग ह्यूमन कंपनी का जो का नाम है ओनर है, तो उसमें एक तिवारी जी हैं, उनका नंबर मेरे पास है।
हम्म। हाँ। ह्यूमन बीइंग करके। हम्म। हम्म।
उनसे मैंने कहा कि मैडम मेरी औकात नहीं है कि मैं सर से बात करा दें, ठीक है।
हम्म। हम्म।
मैंने एक दिया जो उनका असिस्टेंट है, जो उनका कारोबार देखता है, आ, उसका नाम देखो अच्छा है, समीरा, समीरा का नंबर दिया।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
समीरा को मैंने मैसेज किया, लेकिन समीरा ने भी नहीं बात करा पाई है।
हम्म। अच्छा, अच्छा।
तो अभी मान लीजिए कि दो ढाई साल हो गई तब से कांटेक्ट टूट चुका है।
हाँ।
लेकिन अगर मेरा अगर देखा जाए, जब मैं बिग बॉस में रही है कि जितना हमें इज्जत सलमान ने दिया है, हो सकता है इतना कभी नहीं कोई दे सकता है।
हम्म, हम्म। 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 अच्छा, सलमान खान, सलमान भाई बहुत इज्जत करते थे आप।
जी बहुत हमारी इज्जत करते थे।
हम्म।
उनने डायरेक्ट बोल दिया था कि देखिए, क्योंकि वो भाई कम कमाता है ना, तो वो ये कहता था कि एक ठकुरानी तो हमसे कई सलमान भाई कह सकते हैं और वरना सब जने नहीं कह सकते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म। अच्छा, आप ही को बस परमिशन थी?
हाँ, मेरे को परमिशन थी।
तो आप सलमान भाई कह के बोलते थे?
नहीं नहीं, मैं भाई करके बोलती हूँ, सलमान भाई करके बोलती हूँ।
हम्म।
जब मैं बाहर आई थी कई एक बार हुआ है, लेकिन मैं बता तो रही कि ढाई साल हो गए तब से उनसे कांटेक्ट टूटा हुआ है।
हम्म। अच्छा, बिग बॉस के कितने प्र-, प्रतिभागी हैं जिनसे अभी आप कांटेक्ट में हैं, जो आपके साथी रहे हैं उस समय?
जैसे कहने का मतलब है, अ, मेरा फ़ोन टूटने से समीर सोनी का नंबर चला गया, सोता तिवारी का चला गया, अभी अस्मित पटेल का है, रिशांत गोस्वामी का है, खली का है और मनोज तिवारी का है ही है।
हम्म। अच्छा, खली से कब बात हुई थी आखिरी बार?
अ, खली का भी हो गए पाँच छः महीना पहले तब हुई थी। जी हाँ हाँ, नहीं नहीं, इंसान भी बढ़िया है।
अच्छा, बढ़िया कांटेक्ट है अभी इनसे। अच्छा, इंसान भी काफ़ी अच्छे हैं वो।
और देखिए वो खली है, आज खली के लिए आदमी दुनिया तरसता है, लेकिन खली जब बिग बॉस के अंदर था तो खली भी इज्जत हमारी बहुत बड़ी करता था, क्योंकि हम एक दिन उस पर गुस्सा हो गए थे ना, उसने उसने ऐसा शब्द कह दिया था, तो उसने नहीं जानी कि अंदर कोई है, और मैं दाल बना रहे थे, डॉली बिंद्रा पे कांच की प्लेट टूट गई थी, तो वो वहीं पड़ी थी।
हम्म। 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 हम्म, हम्म। नहीं, हमने देखा था वो। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो वो आया, वो कहता कि बहनचोद कोई अपना आदमी ये नहीं संभालता, काम की जिम्मेदारी नहीं संभालता। मैंने सुन लिया, मैंने हमने खली वली हो गई अपने घर के लिए।
अच्छा।
अभी आपको ये पता नहीं कि बिग बॉस के घर का काम कैसा होता है।
<chuckles> हुँ, हुँ।
हमने कि जिस दिन से आप आए हो यहाँ पे जितना लड़का लड़की हैं, आपको एक बाप का, एक बड़े भाई का दर्जा दिया।
हुँ, हुँ।
क्यों दिया कि खली का इतना वेट था, तो ये कहते थे कि अगर ये कहीं अगर किचन में पानी फैला रहता, कहीं गिर गया तो बिग बॉस तो पहले उठाने आएंगे नहीं, पहले तो हम लोगन को उठाने पड़ेगा, बिग बॉस तो बाद में उठाने।
हुँ। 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 हाँ। <chuckles>
तो उनको एक कुंटल के ऊपर जब उनका वेट है तो कौन उठाएगा?
सही बात है।
तो इसलिए उनसे ये कहते थे लड़कन से, जो लड़का लड़की जो काम करते थे जिस जिस बात में हमने इस पे काम नहीं, इसके खाने वाली अगर एक प्लेट अगर धो दोगे तो कोई आदमी छोटा नहीं हो जाएगा, ना उसका हाथ घिस जाएगा।
हुँ। हुँ।
फिर मैंने खली को जब मैंने किया, वो सीधा भागा मनोज तिवारी की ढंगा।
अच्छा।
उसने बोल दिया कि आज दीदी हमसे गुस्सा हो गई। मनोज तिवारी हमसे बोला कि आओ दीदी बैठो, तो हमने कि मैं अभी नहीं आया क्योंकि मैं दाल बना रहे थे।
हुँ।
तो उसके बाद में आके जब मैं बोले तो बोले दीदी नहीं आएंगी, दीदी हमसे गुस्सा। हमने कि नहीं खली, मैं गुस्सा किसी पे नहीं, आपने जो शब्द यूज किया ये हमारे यहाँ गाली मानी जाती है।
हुँ, हुँ।
बहन चोद की अगर यहाँ किसी से मैं कह देंगे तुरंत लाठी खिंच जाएगी, ठीक है।
हुँ।
तो हमने इनको बोलने की तहजीब नहीं है, तो हमने कि अगले हफ्ता इनको पता लगेगा कि बिग बॉस का घर कैसा होता है।
हुँ। हुँ।
तो इसने लड़कन से अपनी सलाह करके दूसरे हफ्ता में इसने लड़कन के संगे किचन में हो गया काम करने के लिए।
हुँ, हुँ। हुँ।
बा हफ्ता तो वैसा हुआ, तब तक बिग, बिग बॉस के लंग से आर्डर आ गया कि तीनों टाइम का खली खाना बनाएंगे और सब सदस्यन को खवा के उसके बाद में खाना खाएंगे खली।
हुँ। अच्छा। अच्छा, हाँ।
अब तो ना नहीं, अब भगवान ने वो बिग बॉस ने दिया।
आप ही की वजह से। हाँ, हाँ। <chuckles> हाँ।
अब तो खली का वो हालत हो गई। अब वो कहते कि हम तीन तीन घंटा चार चार घंटा, तो हमने तू तो बैठ के चेयर पे बैठ के करता है, हम लोग तो खड़े खड़े करते हैं। भाई कोई आदमी अगर बारह तेरह आदमी का खाना बनाएगा, खड़े होके बना रहा तो मेहनत पड़ती है।
हाँ। बिल्कुल।
तो आज फिर ये, ये क्या करे, कभी तहरी बना के रख दे, कभी वो, तो और सब लड़के हमसे कहें देखो मेरे से ना कहिए, उनको मना लो, अगर वे खा लेंगी तो सब खा लेंगे।
हुँ। हाँ।
अब लड़के हमसे पूछें कि भाई कना सीमा जी क्या होना चाहिए, हमने जब साले सब खाओगे तो मैं भी खा लेंगे और नहीं खाओगे तो ऐसी तैसी में जाओ। लेकिन खली वैसे अगर देखा जाए तो खली इंसान बहुत बढ़िया है।
हुँ।
आज अगर सीजन फोर की बात करी जाए, हर बंदा की एवरेज, एवरेज बढ़ी है, वहाँ से जाने से इज्जत बढ़ी है, चेहरा बढ़ा है।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
अगर देखा जाए तो बाकी इमेज खली की गिर गई, क्योंकि वो तो डब्ल्यू डब्ल्यू का खुद ही चैंपियन था, ठीक है।
खली की। जी, बिल्कुल। हुँ।
आज अगर जो सबसे ज़्यादा उसको अगर बेइज्जती करी है तो उसकी डॉली बिंद्रा ने करी है।
हुँ। डॉली बिंद्रा।
जब मैं निकल आए हैं, डॉली बिंद्रा ने वो हालत करी पहले दिन भर बिरजी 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 करती रहती थी, उसके बाद में मैंने इतनी भद्दी भद्दी गालियाँ दी हैं तो उसकी इमेज गिरी है।
हम्म। हम्म। इमेज गिरी।
और डॉली बिंद्रा को भी नहीं करना चाहिए था, क्योंकि वो भी जाट पंजाबी है, ये भी जाट पंजाबी है।
अच्छा।
किसी का रिश्ता बनाना तो बहुत सरल है, लेकिन निभाना बहुत कठिन होता है, क्योंकि ये हमारे सामने जो वाजपेयी खड़े हैं, इनसे अभी कभी भी पूछ लेना, अगर मैंने भाई करके, अगर अरुण जी करके अगर बात करी होगी, एक तो मेरा शब्द ऐसा है, क्योंकि देखो हर समाज में एक आदमी ये कहता है कि मैं जिस दिन आज समर्पण किया था तो भाई साहब कितना भी नॉर्मल में बात करते थे, मेरे जबान पे बिल्कुल जल्दी गाली आ जाती थी, कोई भी हो, इतनी रिपीट थी, और हमें खुद नहीं पता पड़ता था कि मैं एक सांस में कितनी गालियाँ दे जाती है।
निभाना बहुत कठिन है, सही बात है। हम्म, हम्म। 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 हाँ। हाँ। हम्म। अच्छा जी।
तब जब हम बदल सकते हैं, एक कहावत कही जाए, जब खुद को बदलोगे तब सामने वाले को आप बदल सकते हो, उसको शिक्षा दे सकते हो।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म।